दोस्तों, राहु केतु की कुंडली में शुभता और अशुभता का निर्णय करके उनके योग कारकत्व या पापत्व को समझकर आप राहु केतु की महादशा अंतर्दशा का निर्णय कर सकते हैं। राहु की जो महादशा रहती है वो 18 वर्ष की रहती है और केतु की महादशा 7 वर्ष की रहती है। विंशोत्तरी महादशा का विस्तृत विवेचन मैंने एक अलग वीडियो में किया है, उसे फलित सूत्र नाम की प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। विंशोत्तरी दशा पद्धति में महादशा अंतर्दशा को समझने के लिए कुंडली के घरों को दो वर्गों में बांटा जाता है, या यूं कहें कि दो धर्म में बांटा जाता है। पहला वो वर्ग होता है जिसमें वो ग्रह आते हैं जो लगन या लग्नेश का भला चाहते हैं, कुंडली के शुभ ग्रह होते हैं। दूसरा वर्ग उन ग्रहों का होता है जो कुंडली के अशुभ ग्रह होते हैं, लगन व लग्नेश का वो भला नहीं चाहते हैं। इस तरह घरों को समूह बनाने के बाद फिर उनका निर्णय किया जाता है, उनके धर्म को सेग्रीगेट कर लिया जाता है। जैसे पहले पाँचवें और नौवें भाव के स्वामी, इनका एक ही धर्म हुआ, ये कुंडली के शुभ ग्रह होते हैं। केंद्र के स्वामी चौथे, सातवें और दसवें भाव के स्वामी, इनका एक ही धर्म हुआ। तीसरे, छठे और ग्यारहवें यानी त्रिषडाय भाव स्वामी, ये एक ग्रुप हो गया, इनका भी एक ही धर्म है। तिर्क भाव छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी, इनका भी एक ही धर्म हुआ, तो इनको भी एक ग्रुप में रखा जाता है। तीसरे, छठे, दसवें और ग्यारहवें उपच्चे भाव, इनका भी एक ग्रुप बना लिया जाता है इनके स्वामियों का। और दूसरे और बारहवें भाव स्वामी का भी एक ग्रुप में इनको रखा जाता है, <clears throat> इनका भी जो धर्म है वो समान माना जाता है। इस तरह समान धर्म वाले घरों की महादशा अंतर्दशा में वो एक दूसरे के फल को बढ़ाते हैं। उदाहरण के तौर पर यदि लग्नेश की महादशा है और उसमें पंचमेश या नवमेश की अंतर्दशा हो तो शुभ फल मिलेंगे। इसी तरह पंचमेश की महादशा में लग्नेश की अंतर्दशा में शुभ फल मिलेंगे, क्योंकि उनका एक ही धर्म है, वो लगन या लग्नेश का भला चाहते हैं। इसी तरह अगर छठे घर के स्वामी की महादशा हो और अष्टम या बारहवें घर के मालिक की अंतर्दशा आ जाए तो उसमें अशुभ फल मिलते हैं, उनका भी एक ही धर्म है। इस तरह समान धर्म वाले घरों की महादशा और अंतर्दशा को समझा जाता है। समान धर्म वाले घरों की महादशा और अंतर्दशा के फल की तीव्रता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है अगर इन घरों के बीच में संबंध भी हो। संबंध का मतलब है कि जब दो ग्रह एक दूसरे के साथ राशि परिवर्तन कर लें, जैसे मंगल धनु राशि में हो और धनु राशि का स्वामी गुरु मेष राशि में हो, तो इसको अक्षेत्र संबंध कहते हैं या राशि परिवर्तन कहते हैं। या महादशा अंतर्दशा करने वाले जो ग्रह हैं वो एक दूसरे पर परस्पर दृष्टि डाल दें, दोनों एक दूसरे को देख रहे हों, या उनकी युति हो, कंजक्शन हो। तो अगर एक समान धर्म वाले ग्रह हैं और उनके बीच में संबंध भी है तो फल की तीव्रता काफ़ी बढ़ जाती है। इन्हीं नियमों से आप राहु केतु की महादशा अंतर्दशा को भी समझ सकते हैं। राहु केतु के केस में संबंध का मतलब युति या दृष्टि से ही होगा, क्योंकि राशि परिवर्तन संभव नहीं है। राहु केतु की अपनी कोई राशि होती नहीं है। राहु केतु को कुंडली में देखकर, उनकी स्थिति को कुंडली में देखकर आपको उनका धर्म निर्धारित करना होगा कि वो कुंडली के शुभ ग्रह हैं या अशुभ ग्रह हैं, लगन लग्नेश का वो भला चाहते हैं या भला नहीं चाहते हैं। उदाहरण के लिए यदि राहु केतु त्रिकोण के स्वामी के साथ बैठे हैं और उनका केंद्र स्वामी के साथ संबंध भी है, जैसे राहु केतु त्रिकोण में बैठ जाएं और केंद्र का स्वामी उन पर दृष्टि डाल दे या केंद्र का स्वामी उनके साथ आकर बैठ जाए तो राहु केतु योग कारक हो गए, तो वो अपनी दशा अंतर्दशा में शुभ फल देंगे। तो ऐसा राहु केतु की जब महादशा आएगी तो दूसरे जो कुंडली के समान धर्मी ग्रह हैं, यानी कि जो दूसरे कुंडली के शुभ ग्रह हैं, उनकी जब अंतर्दशा आएगी राहु केतु की महादशा में तो शुभ फल मिलेगा। इसी तरह जो कुंडली के दूसरे शुभ ग्रह हैं उनकी महादशा होगी और जो और राहु केतु की अंतर्दशा आएगी तो उसमें भी शुभ फल मिलेगा। एक दूसरी स्थिति से भी आप समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि राहु केतु अष्टमेश के साथ बैठे हैं, अष्टम भाव के स्वामी के साथ, तो ये कुंडली के अशुभ ग्रह हो गए। तो राहु केतु की महादशा में जब कुंडली के दूसरे अशुभ घरों की अंतर्दशा आएगी तो अशुभ फल मिलेगा, क्योंकि दोनों का समान धर्म हुआ। इसी तरह कुंडली के दूसरे अशुभ घरों की महादशा में ऐसे राहु केतु जब अंतर्दशा में आएंगे तो उनका भी अशुभ फल होगा। इस तरह समान धर्मी घरों की महादशा अंतर्दशा की शुभता अशुभता को आप समझ सकते हैं।
दोस्तों, इसको एक उदाहरण से समझते हैं। ये स्क्रीन पर एक मेष लगन की कुंडली है, पहले भाव में एक नंबर लिखा है। इस कुंडली में मंगल लग्नेश और अष्टमेश हैं, लेकिन लग्नेश होने के कारण मंगल यहाँ पर शुभ रहेंगे और सूर्य त्रिकोण के स्वामी हैं पंचम भाव के, तो ये भी शुभ रहेंगे। और गुरु नवमेश और द्वादशेश हैं, नौवें और बारहवें घर के स्वामी, तो नौवें घर के स्वामी होने के कारण गुरु भी यहाँ पर शुभ रहेंगे। और चंद्रमा केंद्र स्वामी होकर शुभ ग्रह हैं, तो ये सम हो जाएंगे, ना शुभ ना अशुभ। और शुक्र दूसरे घर के स्वामी हैं तो दूसरी राशि के अनुसार फल देंगे, तो सप्तम भाव में है इनकी दूसरी राशि, तो सप्तमेश हैं और नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं, तो ये अशुभ हो जाएंगे।
मेष लगन के लिए, क्योंकि ये प्रबल मारकेश भी होते हैं मेष लगन में। बुध तीसरे और छठे घर के स्वामी होने के कारण परम अशुभ हो जाएंगे और शनि त्रिषडाय भाव के स्वामी यानी कि एकादशेश होने से अशुभ हो जाएंगे। इस तरह आप कुंडली में पहले घरों का वर्गीकरण कर लीजिए दशा अंतर्दशा को समझने के लिए। अब मान लीजिए कि केतु नवम भाव में बैठे हैं गुरु की राशि में, तो अगर गुरु इस कुंडली में बली हैं तो केतु त्रिकोण स्वामी की तरह व्यवहार करेंगे, कुंडली के शुभ ग्रह बन जाएंगे। ऐसा केतु जब भी दूसरे शुभ घरों मंगल, सूर्य और गुरु के साथ परस्पर दशा में आएगा तब वो शुभ फल देगा। मतलब केतु की महादशा में जब मंगल, सूर्य या गुरु की अंतर्दशा आएगी तो वो शुभ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर सबका धर्म एक है, मेष लगन व मंगल का भला चाहते हैं ये सारे ग्रह। इसी तरह मंगल, सूर्य या गुरु की महादशा में जब केतु की अंतर्दशा आएगी तो वो भी शुभ जाएगी। इन दशाओं में फल की तीव्रता और बढ़ जाएगी अगर केतु के साथ मंगल, सूर्य या गुरु का संबंध भी हो, चाहे दृष्टि से या युति से। एक सिचुएशन और है कि केतु के साथ जब विरुद्ध धर्मी ग्रह की परस्पर दशा हो, जैसे बुध, शनि या शुक्र की दशा हो, तो उस दशा का निर्णय को करने के लिए हमें केतु और साथ में जो ग्रह दशा में है उसका बल देखना होगा। जो ग्रह बली होगा वो अपना फल देगा। मान लीजिए कि केतु की महादशा में बुध की अंतर्दशा है तो हमें बल देखना होगा केतु बली है या बुध बली है। जो बली होगा वो अपना फल देगा। या फिर विरुद्ध धर्मी ग्रह की जो दशा रहती है वो सामान्य भी रह सकती है, ना ज़्यादा शुभ ना ज़्यादा अशुभ। इस तरह दोस्तों आप राहु केतु की दशा अंतर्दशा को समझ सकते हैं, राहु केतु के योग कारकत्व को समझ सकते हैं और राहु केतु की शुभता अशुभता का निर्णय कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। राम राम।